गैस आप सभी का स्वागत है हमारी इस YouTube चैनल में और गैस आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि दोस्तों आपके फोन में जीयो का सिम है और यहाँ पे आपके फोन में जीयो सिम में 4G नेटवर्क का कुछ इस तरीके से सो नहीं करता है ओके तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आप से भी लोग अपने फोन में 4G नेटवर्क को सेटिंग कर सकते हूँ तो गैस आप से भी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ने किया तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए सो गई चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग को करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है तो सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ओप्शन आएगा sim card and mobile network करके तो यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपना sim select कर लेना है sim select करने के बाद यहाँ पर आपको evil option आएगा access point name करके तो सबसे पहले आपको यहाँ पर click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे नीचे में recent करके एक option आ रहा है तो आप वहाँ पर click किजिए उसके बाद app in को recent कर लिजिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको mobile network वाले option पर click करना है और click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने phone में इस तरीके से इसको enable कर लेना है automatically selected network को इस तरीके से enable कर दीजिए उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है आप अगर इसको on करना चाहते हैं use volte को तो इसको भी आप जो on कर सकते हैं और यहाँ पे आपको back आना है back आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है बस आपको अपने phone को एक बार बंद कर देना है और फिर से उसको on करना है ओके तो इतना करने के बाद दोस्तों आपकी problem 100% solve हो जाएगी तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और guys अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe भी कर लिजिए